हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल अनूप स्टडी में। दोस्तों आज की वीडियो में, यानी आज का हमारा क्लास थ्री चल रहा है, ठीक है। क्लास वन क्लास टू का वीडियो अपलोड हो चुका है। अब आज की क्लास में देखिए हम लोग का आज का जो टॉपिक है कौन सा है, जोड़ या घटाव पे आधारित प्रश्न। चैप्टर कौन सा चल रहा है, अनुपात और सम, समानुपात, ठीक है। तो उसमें दो टॉपिक पढ़ चुके हैं हम लोग। तीसरा टॉपिक है कि जोड़ या घटाव पे आधारित प्रश्न, और इसमें दो टाइप्स हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पहला टाइप्स है। पहला टाइप्स के आपके सवाल दिखे दिख रहे हैं बोर्ड पे। क्या कह रहा है कि तीन दशमलव सॉरी तीन रेशियो पांच के प्रत्येक पद में से कौन सी संख्या या कौन सी छोटी सी छोटी संख्या घटाई जाए कि अनुपात एक संबंधे दो हो जाए। यानी इसमें जोड़ या घटाव की बात करेगा, ठीक है। कुछ जोड़ने के लिए कहेगा, कुछ घटाने के लिए कहेगा, इसलिए इस टॉपिक का नाम है जोड़ या घटाव पर आधारित प्रश्न। देखिएगा ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले क्या करिएगा आप लोग, नोट के तौर पे समझ लीजिए, ठीक है। नोट के तौर पे कि इस प्रकार के प्रश्नों में, ठीक है, इस प्रकार के प्रश्नों में क्या करेंगे कि जो भी अनुपात है, ठीक है, दो अनुपात दिया ना, एक ये अनुपात दिया है, एक ये अनुपात दिया है, तो इन दोनों के अनुपातों में जो अंतर है, जैसे तीन और पांच के अनुपात में कितने का अंतर है, दो का, एक और दो के अनुपात में कितने का अंतर है, एक का। तो ये जो दोनों अनुपातों में जो अंतर है, इस अंतर को सबसे पहले क्या करेंगे, समान करेंगे, और समान करने के बाद देखेंगे तब कि कितना जोड़ा गया है या कितना घटाया गया है। तो नोट के तौर पे लिख लीजिए, क्या लिख लेंगे कि सबसे पहले सबसे पहले अनुपात के अंतरों को, अनुपात के अंतरों को समान करना, ठीक है, ये पहला। दूसरी बात क्या है, तब देखेंगे, यानी सबसे पहले क्या करेंगे, अनुपात के अंतरों को समान करेंगे, तब देखते हैं कि कितना जोड़ा अथवा जोड़ा अथवा घटाया गया है, ठीक है, घटाया गया है। बात समझ में आई है? यानी ऐसे क्वेश्चनों को सबसे पहले आप क्या करेंगे कि जो अनुपात दिया है उसके अंतर को समान करेंगे और फिर देखेंगे कि उसमें कितना जोड़ा गया है या कितना घटाया गया है। जैसे देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि तीन संबंधे पांच के प्रत्येक पद में से कौन सी कौन सी छोटी सी छोटी संख्या घटाई जाए कि अनुपात एक संबंधे दो हो जाए। तो चलिए ये हमारे पहला संख्या है और ये दूसरी संख्या है। अनुपात कितना है इसमें? तीन रेशियो पाँच का अनुपात है। कितना है? तीन रेशियो पाँच का अनुपात है। फिर इसमें कुछ जोड़ा या घटाया जा रहा है तो इसमें क्या किया जाए, वो कौन सी कौन, कौन सी छोटी सी छोटी संख्या घटाई जाए कि अनुपात कितना हो जाए, एक से दो हो जाए, यानी ये एक रेशियो दो हो जाए। इसका अंतर देखिए क्या है, इसमें कितने का अंतर है, दो का अंतर है। इसमें कितने का अंतर है, एक का अंतर है, है ना। क्या करते हैं, सबसे पहले ये जो ऊपर है इसका इसमें गुणा करेंगे और इसका इसमें गुणा करेंगे। तरीका समझिएगा, ठीक है। ये जो ऊपर अंतर आया इसका नीचे गुणा करेंगे दोनों में, और जो नीचे का अंतर आया इसका ऊपर गुणा करेंगे दोनों में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसका गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन से पाँच हो जाएगा, क्योंकि एक का गुणा तीन में करेंगे तो तीन होगा, एक का गुणा पाँच में करेंगे तो पाँच होगा। दो का करिए, एक में गुणा तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, और दो का इसमें करिए गुणा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, हो जाएगा। अब देखिए अंतर दोनों में समान है ना, इधर भी अंतर कितने का हो गया, दो का, और इधर भी अंतर कितने का हो गया, दो का। यानी ये इसी अंतर को हमें क्या करना था, बराबर करना था, ठीक है। इसी अंतर को क्या करना था, अब बराबर करना था। अब हमें क्या पूछा है कि कौन सी छोटी सी छोटी संख्या घटाई जाए कि अनुपात एक संबंध दो हो जाए। देखिए भाई, पहले मेरी संख्या थी कितनी, पांच थी, फिर बाद में कितनी हो गई, चार। कितना घटाया गया है, कितना घटाया गया है, एक घटाया गया है। कितना घटाया गया है, एक। यही हमारा आंसर हो गया। देखिए पहले संख्या कितनी थी, तीन, बाद में कितनी हो गई, दो। कितना घटा है, एक घटा है। दोनों तरफ से देखेंगे तो कितना घटा है, एक घटा है। यानी वह छोटी से छोटी संख्या एक है जिसको घटाने पर, जिस संख्या का अनुपात तीन संबंधे पाँच है उसमें से एक घटाने पर क्या हो जाएगा, उसका अनुपात एक से दो हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है। चलिए तो यही करना था। अब इसको आप बेसिक पे लगाने चलेंगे तो क्या हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। जैसे देख लीजिए, मान लें आप क्या करेंगे कि माना वह छोटी सी छोटी संख्या क्या है, एक्स है, क्या है, एक्स है। तो फिर कैसे करेंगे, तो इसमें मानेंगे कि पहली संख्या क्या है हमारी, बेसिक पे देखिएगा, बेसिक पे कैसे लगाए होते, बेसिक पे माना होते पहली संख्या माने होते कितना, तीन, और दूसरी पांच माने होते ना। कह रहा है कि और ये हो गया। और कहे होते कौन, कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटाई जाए, तो हम लोग माने होते कि x घटाया जा रहा है। क्या घटाया जा रहा है, माना कि x घटाया जा रहा है। तो क्या करेंगे, तीन में से क्या करेंगे, x घटाएंगे। अब बटा अनुपात का मतलब क्या होता है, बटा है ना, और पांच में से कितना घटाए होते, x घटाए, तो फिर जो अनुपात हो जा रहा है कितना हो जा रहा है, एक बटा दो। अब यहाँ से तिर्यक गुणा किए होते कितना हो जाएगा, छः माइनस टू एक्स बराबर कितना हो गया, हो गया होता है पाँच माइनस एक्स।
एक्स वाले को एक तरफ करते हैं और अंक को एक तरफ। तो चलिए करते हैं, ये एक्स इधर आएगा और छः उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा एक्स बराबर पाँच, ये प्लस है तो माइनस हो गया होता है छः। यहाँ से करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस एक्स बराबर क्या हो गया होता minus minus sorry minus x बराबर क्या हो गया होता माइनस एक, माइनस माइनस कैंसिल हो गया होता, यानी एक्स बराबर वन आ गया होता है। यानी वह छोटी से छोटी संख्या क्या है वन है, जिसको घटाने पे क्या हो गया तो अनुपात एक बटा यानी एक से दो गया होता है। तो ऐसे करेंगे आप लोग तो बहुत आपका टाइम क्या हो जाएगा बर्बाद हो जाएगा। जो हमने बताया मेथड उस पर करना है, ठीक है। जैसे और तीन सवाल हैं उस पर प्रैक्टिस कर लेते हैं। इतना हो गया, नोट करिएगा। देखिए दूसरे में क्या करा है, एकदम सेम है, आप सब भी कर जाएंगे। क्या करा है कि सात रेशियो तेरह के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए कि अनुपात दो रेशियो तीन हो जाए। क्या करेंगे, ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, अनुपात कितना दिया है सात से तेरह का और उसके बाद से दो से तीन का। अब देखेंगे अंतर ना, इसमें अंतर कितना का है छह का, इसमें अंतर कितने का है एक का। क्या करेंगे, इसका इसमें गुणा करेंगे और इसका इसमें गुणा करेंगे। कब, जब अंतर समा असमान होगा, जैसे ये छह है ये एक है, अंतर असमान है ना, तो क्या करेंगे इसको समान करेंगे, ठीक है। तो समान करने के लिए क्या करेंगे, इसके अंतर से ऊपर गुणा करेंगे, इसके अंतर से नीचे गुणा कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, एक का ऊपर गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा सात रेशियो तेरह हो जाएगा, और छह का नीचे करेंगे तो कितना हो जाएगा छह दूना बारह और छह अठारह, यानी कितना हो जाएगा सात से तेरह और बारह से आठ। अब देखिए इसमें अंतर जो है समान हो गया है, देखिए दोनों में अंतर क्या हो गया है समान हो गया है। अब देखिए अब हमको आंसर पता चल जाएगा कितना जोड़ा गया है, ठीक है। पहले संख्या थी मेरी कितनी तेरह, फिर बाद में कितनी हो गई अठारह। कितना जोड़ा गया है भाई, कितना जोड़ा गया है पांच जोड़ा गया है तभी ना, तो हमारा आंसर भी आ गया। यानी सात संबंधे तेरह के प्रत्येक पद में हम पांच जोड़ दे तो जो हमारा रेशियो है वो दो से तेरह, दो से तीन हो जाएगा। जैसे मान लीजिए यही था ना, इसमें पांच जोड़ दीजिए तो अठारह हो जाएगा, इसमें पांच जोड़ेंगे बारह हो जाएगा, फिर इसको कटाएंगे तो जो अनुपात है आपका दो से तीन, छह दूना बारह, छह त्रि अठारह, दो से तीन हो गया ना, ये भी प्रूफ हो गया। पहले संख्या मेरी सात थी, बाद में बारह हो गई, कितना भाई प्लस हुआ है पांच प्लस हुआ है तभी तो, तो हमारा आंसर कितना हो गया पांच। यानी सात संबंधित तेरह के प्रत्येक पद में आप पांच जोड़ेंगे तो जो अनुपात होगा वो कितना हो जाएगा दो से तीन हो जाएगा। इतना क्लियर है। चलिए ऐसे ही और भी देख लेते हैं, पूरा ये टाइप क्लियर हो जाएगा आपको।
देखिए तीसरे क्वेश्चन में कह रहा है कि सत्रह संबंधे चौबीस के अनुपात में कौन सी संख्या जोड़ी अथवा घटाई जाए। जोड़ा जाए कि घटाया जाए ये हमें मालूम नहीं है, ठीक है, वो तो सॉल्व करने पे पता चलेगा कि जोड़ा गया है कि घटाया गया है। तो वही कह रहा है कि सत्रह संबंधे चौबीस के अनुपात में कौन सी संख्या जोड़ी अथवा घटाई जाए ताकि जो अनुपात है वह एक संबंधे दो हो जाए, ठीक है। तो लिख लेते हैं भाई, ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है। अनुपात कितना दिया है इनमें, तो दिया है सत्रह से चौबीस और उसके बाद से कितना हो जा रहा है, एक से दो हो जा रहा है। अंतर देखिए दोनों में, इसमें अंतर कितने का है, सात का है, इसमें कितने का है, एक का है। क्या करेंगे, समान करेंगे। समान करने के लिए क्या करेंगे, इसका इसमें गुणा करेंगे दोनों में और इसके अंतर का इसमें गुणा करेंगे। कितना हो जाएगा ये, एक से सत्रह में गुणा करेंगे सत्रह, एक से चौबीस में गुणा करेंगे चौबीस, ये हो जाएगा। फिर इसका करेंगे सात एक कम में सात और सात दूना चौदह, सात दूना चौदह। अब देखिए पहले मेरी संख्या थी कितनी, चौबीस, आप इधर से भी देख ले, दोनों तरफ से वही आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो अंतर है वो समान हो गया है। अब हम देखेंगे कितना जोड़ा गया है या घटाया गया है। तो पहले मेरी संख्या थी कितनी, चौबीस, फिर बाद में कितनी हो गई, दस। कितना कम हुआ है भाई, कम हुआ है ना, पहले चौबीस थी हो गया है चौदह, सॉरी हो पहले थी चौबीस हो गया है कितना, चौदह। कितना कम हुआ है, हमें कितना कम हुआ है, संख्या कितनी कम हुई है, दस कम हुई है ना, कितनी कम हुई है, दस कम हुई है। तो हम बताएंगे कि जो सत्रह संबंधे चौबीस के अनुपात में जो संख्या थी इसमें क्या करने पे, दस घटाने पे, दस घटाने पे हमारा जो अनुपात है एक संबंधे दो हो जाएगा, जोड़ने पे नहीं, क्योंकि पहले संख्या थी ज्यादा फिर बाद में हो रही है कम, इसका मतलब घट रही है ना, तो कितना घट रही है, दस घट रही है। तो आंसर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा इसका क्या आंसर। समझ में आ गया होगा। देखिए लास्ट देख लेते हैं चौथा, उसके बाद से पूरा टाइप आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या कह रहा है कि दो संबंधे पांच के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए ताकि उसका अनुपात पांच संबंधे छह हो जाए। यानी कितना है अनुपात, अनुपात कितना है, अब आप तो आपका स्पीड भी बढ़ना चाहिए, दो से पांच है, कितना हो जा रहा है, पांच से छह हो जा रहा है। अंतर देखिए भाई कितना है, इधर तीन का है, इधर कितना है, एक का है, अंतर असमान है, समान करिए, गुणा करेंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। मैं ऐसे बना रहा हूं आपको, इसे आपको सॉल्व करते समय बनाना नहीं है, आपको डायरेक्ट ऐसे गुणा मालूम है, मालूम होना चाहिए कि इसका अंतर है तो इस पे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो से पांच हो जाएगा, ठीक है। और इसका करेंगे ऊपर से तो तीन, तीन पाँचे पंद्रह हो जाएगा और तीन छक अट्ठारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन छक अट्ठारह। अब देखिए मेरी संख्या पहले पांच थी, अब हो गई कितनी, अट्ठारह। कितना जोड़ा गया है, कितना जोड़ा गया है इसमें, तेरह। कितना जोड़ा गया है? तेरह। पंद्रह में तेरह जोड़ेंगे तभी तो हो जाएगा आपका अठारह। यानी पहले संख्या मेरी दो थी, हो गई पंद्रह। कितना जोड़ा गया होगा? दो में कितना जोड़ा गया होगा पंद्रह होगा? तेरह। यानी आपका आंसर कितना हो जाएगा? तेरह हो जाएगा। यानी तेरह जोड़ने पे दो संबंध पांच के अनुपात में इसके प्रत्येक पद में आप तेरह जोड़ेंगे तो जो अनुपात है वो पांच संबंध छह हो जाएगा। ये टाइप क्लियर हुआ। चलिए अब देखते हैं दूसरा टाइप इसमें का, नोट करिएगा इतना। चलिए दोस्तों ये है इसका दूसरा टाइप, ठीक है। देखिए मैं पढ़ रहा हूं टाइप, आपको समझ में चेंजेस इसमें क्या है समझ में आ जाएगा। कह रहा है कि दो संख्याओं में अनुपात पांच संबंधे छह है, यदि दोनों संख्याओं में छह जोड़ दिया जाता जाए तो जो अनुपात है सात संबंधे आठ हो जाता है, संख्याएं हैं। देखिए पहले टाइम में क्या कर रहा था कि अनुपात दे रहा था दोनों संख्याओं का और कितना जोड़ा जाए या कितना घटाया जाए ये पूछ रहा था, ठीक है। यानी जोड़ने और घटाने के बाद पहले दोनों अनुपात दे चुका था और ये पूछ रहा था कि कितना जोड़ा जाए या घटाया जाए कि अनुपात इतना हो जाए। अब इसमें क्या कर रहा है कि दे रखा है कि इतना जोड़ने पे जो अनुपात है इतना हो जा रहा है, तो संख्या को पूछ रहा है कि वो संख्या कौन कौन सी है, वो संख्याएं क्या है वो बताइए हमें, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें भी वही करना है, अंतर समान होगा तो ठीक है, अंतर समान नहीं होगा अनुपातों का तो क्या करेंगे, समान करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहला सवाल सॉल्व करते हैं। देखिए पहली संख्या और दूसरी संख्या, अनुपात कितना दे रखा है, पांच से छह का, और छह जोड़ने के बाद कितना हो जा रहा है अनुपात, सात से आठ का, सात से आठ का। अब देखिए इस पे भी जो अंतर है कितना है, एक है, और इसमें जो अंतर है कितना है, एक है। अंतर तो समान है तो हम लोग समान करेंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि भाई अंतर ऊपर भी एक है और नीचे भी एक है, अंतर समान है, ठीक है। अगर समान नहीं होता तो क्या करते, समान करते, कैसे, वहीं गुणा करके तिर्यक, ठीक है। तो चलिए इतना है, तो पहले संख्या छह थी, उसके बाद से हो गई कितनी, आठ। पहले संख्या पांच थी, बाद में कितनी हो गई, सात। कितना जोड़ा गया है भाई, कितना जोड़ा गया है, छह से आठ होने में कितना जोड़ा गया है, कितना जोड़ा गया है, दो जोड़ा गया है, तभी तो छह से आठ हो जाएगा, दो जोड़ा गया है। लेकिन क्या दो जोड़ा गया है, वास्तव में दो जोड़ा गया है? क्वेश्चन में क्या कह रहा है, छह जोड़ा गया है। देखिए गुणवा, ऐसे ही गुणवा लगाते हैं, ठीक है। कितना जोड़ा गया है, छह जोड़ा गया है, यानी दो का मान कितना दिया है, छह दिया है। कितना गुना पे है भाई, कितना गुना पे है, तीन गुना पे है। कितने गुना पे है, तीन गुना पे है। हमसे क्या पूछ रहा है, जो भी वैल्यू पूछेगा उसको भी कितने गुना पे बैठाएंगे, तीन गुना पे बैठाएंगे। पूछा क्या है, संख्या क्या है, वे संख्याएं क्या थी भाई, संख्याएं हमारी पांच और छह थी ना, इसका भी क्या करेंगे, तीन गुना, तीन गुना करिए कितना हो जाएगा, अठारह। इसका कर देंगे तीन गुना, कितना हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह। यानी जो हमारी संख्याएं थी, जो पहली संख्या थी वो कितनी थी, पंद्रह, और जो दूसरी संख्या थी वो कितनी है? अठारह। अब इसी में अब जब हम छह जोड़ेंगे ना, इन दोनों में छह जोड़ेंगे ना, कितना हो जाएगा भाई? छह पाँच पंद्रह छह इक्कीस हो जाएगा। और इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? चौबीस। इसको कटाए होते ना, तीन सात इक्कीस और तीनों आठे चौबीस। देखिए सात रेशियो आठ हो गया ना, सात रेशियो आठ हो गया ना। तो हमारी जो संख्याएं थी पंद्रह और अठारह थी, जिसमें छह जोड़ने पे जो अनुपात हो रहा था वो सात से आठ हो जा रहा था। तो संख्याएं कितनी है? पंद्रह से पंद्रह और अठारह। ये जो है ना आपका क्या है? आंसर है। बात समझ में आई है? और दो सवाल की प्रैक्टिस कर लेंगे, ये पूरा टॉपिक आपको क्या हो जाएगा? क्लियर हो जाएगा। चलिए इसको मिटाते हैं। देखिएगा दूसरे में क्या करा है कि दो संख्याओं का अनुपात सात रेशियो ग्यारह है। यदि दोनों संख्याओं में सात जोड़ दिया जाए तो जो अनुपात है दो रेशियो तीन हो जाता है। तो पहली संख्या क्या है? पहली संख्या क्या है? क्वेश्चन को जब भी पढ़िएगा आप लोग, उसकी लैंग्वेज को जितना हो सके समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। क्या कह रहा है? दो संख्याएं हैं, उनमें जो अनुपात है कितना है, पहले कितना है, इधर लिख लेते हैं, थोड़ा सॉल्व करने में आसानी रहेगी। क्या है? सात से ग्यारह है। उसके बाद से क्या हो जा रहा है? सात जोड़ने पे क्या हो जा रहा है? दो से तीन हो जा रहा है, यही हो जा रहा है ना। अब चलिए देखते हैं अंतर इधर कितना है का है भाई? चार का। इधर अंतर कितने का है? एक का। अंतर तो भाई असमान हो गया ना, इधर चार है इधर एक है, क्या करेंगे? समान करेंगे। समान करेंगे तो क्या करेंगे भाई? इसका इसमें गुणा करेंगे और इसका इसमें गुणा करेंगे, क्या हो जाएगा? गुणा करिए, ऊपर गुणा करेंगे हो जाएगा सात से ग्यारह, और ये क्या हो जाएगा? चार दूना आठ और चार तिया बारह, ये हो गया। यानी जो पहले हमारी संख्या थी वो कितनी थी? ग्यारह, फिर वो कितनी हो गई? बारह। कितना जोड़ा गया है भाई? ग्यारह से बारह होने में कितना जोड़ा गया है? एक जोड़ा गया है। कितना जोड़ा गया है? एक। ग्यारह में एक जोड़ेंगे तभी तो बारह आएगा, लेकिन हम एक जोड़े हैं नहीं भाई, क्वेश्चन में कितना जोड़े हैं? सात जोड़े हैं, यानी एक का मान कितना दिया है? सात। कितने गुना पे बैठा है भैया? सात गुने पे बैठा है। हमसे पूछ क्या रहा है? पहली संख्या ना, यानी हमारी पहली संख्या यही दूसरी संख्या थी ना। देखिए तो पहली संख्या पूछ रहा है, पहली संख्या हमारी कितनी है? सात। सात का भी कितना गुना करेंगे? सात गुना कितना हो जाएगा? उनचास। यानी जो हमारी पहली संख्या है वो कितनी है? उनचास है। ये रहा आपका आंसर, है ना, बहुत आसान। चलिए तीसरा भी करते हैं, बहुत तेजी से करेंगे उसको, एकदम सिंपल है, समझ गए तो आप मिनटों में उड़ा जाएंगे ऐसे सवालों को, ठीक है। चलिए देखते हैं तीसरा भी।
देखिएगा तीसरे में कह रहे कि दो संख्याओं का अनुपात पांच रेशियो सात है, यदि दोनों संख्याओं में से नौ घटा दिया जाए, इसमें घटाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, नौ घटा दिया जाए तो जो अनुपात है सात से ग्यारह हो जा रहा है। तो दोनों संख्याओं में अंतर कितना है ये हमसे पूछा है। क्या पूछा है उसको एकदम थोड़ा बढ़िया से पढ़िएगा, इसीलिए बोल रहा हूं कि क्वेश्चन को जितना हो सके ध्यान से पढ़िएगा, उसकी लैंग्वेज को जितना हो सके अच्छे से समझ लीजिएगा, उसके बाद से सॉल्व करना चलेगा। चलिए कह रहे दोनों संख्या में अनुपात कितनी है। चलिए दोनों संख्याएं हैं, अनुपात कितना है पांच रेशियो सात है, फिर नौ घटा देने के बाद कितना हो जा रहा है सात रेशियो ग्यारह हो जा रहा है, यही हो जा रहा है ना। अंतर देखिए भाई कितने का है, इधर अंतर दो का है, इधर अंतर कितने का है सात से ग्यारह होने में कितने का अंतर है चार का। अंतर क्या समान है, ऊपर दो है नीचे चार है, अंतर समान है नहीं भाई, तो क्या करेंगे अंतर को पहले क्या करेंगे समान करेंगे, ऐसे गुणा करेंगे ना। मैं ये बना रहा हूं ड्रॉ तो आपको दिखाने के लिए कि इसका इसमें इसमें गुणा करेंगे, इसका इसका इसमें गुणा करेंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग जब नोट्स बनाएंगे तो ऐसे बना लीजिएगा, नहीं तो जब सॉल्व करने जाएंगे पेपर में तो ऐसे नहीं करना है, एकदम धड़ाधड़ ऐसे ऊपर ऊपर करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, चार का ऊपर गुणेंगे, ऊपर गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, चार पच्चे बीस, चार सत्ते अट्ठाईस, इधर करेंगे तो दो सात चौदह, ग्यारह दूना बाईस, ठीक है। ये हमारी पहली संख्या है और ये की कौन सी संख्या है, दूसरी संख्या है। कह रहा है कि पहले संख्या थी मेरी अट्ठाईस, हो गई कितनी बाईस, कितना घटाया गया, कितना घट गई भाई, जो संख्या थी अट्ठाईस हो गई बाईस, कितना घट गया, अट्ठाईस से बाईस होने में कितना घट गया, छह घटा, लेकिन छह घटा है नहीं भाई, कितना घटा है नौ घटा है, कितना घटा है नौ, यानी छह का मान दिया है कितना नौ, कितना गुना पे भाई, कितना गुना पे है, कितना कह देंगे आप दो बटा तीन गुना पे है। कैसे निकालते हैं, तो इसमें क्या करेंगे, इससे भाग करेंगे, यानी नौ में क्या करेंगे छह से भाग करेंगे, ऊपर कटेगा तीन से, आ, तीन से ऊपर कटेंगे तीन लिखना और तीन से नीचे कटाएंगे तीन दूना छह, यानी कितना गुना है तीन बटा दो गुना है, तीन बटा दो गुना है। हमसे पूछा क्या है, कह रहे दोनों संख्याओं में अंतर कितना है, दोनों संख्याओं में अंतर कितना है। तो दोनों संख्याएं हैं क्या, एक बीस है एक अट्ठाईस है, ये है नहीं भाई, इसका भी हम लोग निकालेंगे तीन बटा दो गुना तब तो संख्या में निकलेगी। यानी जो पहली संख्या है, ठीक है, यानी ये जो पहली संख्या है बीस, इसका कितना करेंगे तीन बटा दो गुना करेंगे, कितना हो जाएगा तीस हो गया।
दूसरी जो संख्या हमारी कितनी है, अट्ठाईस है, इसका क्या करेंगे, तीन बटा दो गुना करेंगे, कटा दीजिए, ये हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस और चौदह तिया बयालीस, चौदह तिया बयालीस, ये हो गया। तो देखिए पहली संख्या हमारी कितनी है, तीस है, और दूसरी संख्या कितनी है, बयालीस है। तो दोनों संख्याओं में अंतर पूछ रहा है ना, तो दोनों संख्याओं में अंतर कितना है भाई, तीस और बयालीस में अंतर कितना है, बारह का ही तो अंतर है। कितने का अंतर है, बारह का, यानी हमारा आंसर हो जाएगा कितना, बारह। ठीक है, तो जो संख्याएं हैं पाँच रेशियो सात में, उसमें से नौ घटा देने पे जो रेशियो सात से ग्यारह हो जा रहा है, तो जो दोनों संख्याएं हैं उनमें अंतर कितना है, तो कितना है, बारह का अंतर है। बात क्लियर है? मुझे यह पूरा भरोसा हो गया होगा कि आपको ये जो टॉपिक है जोड़ या घटाव पर आधारित प्रश्न पूरी तरह से समझ में आ गया होगा।